तो जो आपको फीचर्स 5-6 एरुपए की एरबट्स में मिलते हैं दोस्तों यहाँ पर बोट ने 3 एरुपए में extra ही फीचर्स प्रोवाइड किया है इस एरबट्स में लेकिन यहाँ पर quality से compromise किया गया है कि नहीं इस वीडियो में आपको heavy testing मिलने वाली है इसको लेकर और यहाँ पर आपको ऐसे गेंडे गेंडे यहरबट्स दिये गए हैं आप चुप रहेंगे तो हमारी help हो गई और इसमें head tracking का feature दिया हुआ है दोस्तों उसमें exactly क्या होता है तो क्या हाल है दोस्तों आप लोग के यहाँ पर दोस्तों हमारे काफी खर्चे हो रहे हैं हम लोग अलग-अलग products को आपर purchase करके review कर रहे हैं और इसमें आपको काफी special features मिलने वाले हैं जैसे आपको 360 degree का special audio के साथ head tracking का option मिलने वाला है और इसमें आपको ANC mode मिल जाएगा, dual device pinning का support, inner detection feature, application support, features जो आपको premium earbuds मिलने वाले हैं इसमें आपको भर-भर के मिलने वाले हैं उससे compromise नहीं है लेकिन output से compromise किया गया है कि नहीं दोस्तों, heavy तरीके से आप testing देखिए, उससे compromise नहीं करेंगे हम लोग ताकि अगर आप सोच रहे हैं इसको purchase करने का, एंट तक पॉस्ते पॉस्ते आप definitely decide कर पाएंगे कि इसको आपको option में रखना चाहिए कि नहीं शुरुबात करते हैं इसके unboxing के साथ, तो यहाँ पर आपको boat, nirvana, iv, true wireless earbuds का, ऐसे बिल्कुल है आपको बड़ी आसा box मिलेगा ब्रैंड की तरफ से और इस तरीके से इसको आप unbox कर सकते हैं, book shape के आपको packaging मिलने वाली है, सारी चीज़े properly pack की गई है यह box के अंदर तो सबसे पहले आपको एक QR code दिया हुआ है, यहाँ पर आप स्कैन करके warranty register कर सकते हैं, जो पीछे QR code दिया हुआ, application का हम आगे discuss करेंगे कैसे work करती है, एक user manual मिल जाएगी, इसमें आपको चाहते हैं, तो solid detailing check out कर सकते हैं, प्रोड़क्त के बारे में, एक I am about it का शिकर एक छोटी से अपको लेंद की type C की charging cable में लेगी तो charger earbuds case, और यहाँ पर आपको ऐसे multiple extra ear tips मिलने वाले हैं, अपने कानों के size के साब से यूटलाइस कर पाएंगे, और साथी में दोस्तों, यहाँ पर आपको एक carrying strap दिया हुआ है, अगर आप चाहते हैं, यहाँ पर चाहते है यहाँ पर मैं लगा चुका हूँ, इसको आप आराम से कहीं भी carry कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, और front में आपको Nirvana by board की branding मिलने वाली है, यहाँ पर आपको एक battery indicator light मिल जाएगी, और ऐसा आपको look and fill मिलने वाला case part को लेखे, और side में आपको type C का port मिलेगा charging purpose के ल लोगो है, यहाँ पर आपको reset का button दिया हुआ है, और इसमें आपको मिलने वाले हैं, magnets, earbuds नहीं किरते case के अंदर से, और जो case का lock है, वैसे आपको lock मिल जाएगा, हालागी ऐसास कोई दिक्कत नहीं कि lock को लेके, hinges काफी आपको बढ़िया मिलने वाले हैं, और instant wake and pay technology मिलने व तो decent तरीके से, इसका IWP feature work करता है, और dual device pairing का support भी है, एक टाइम पर डो device से connect करना चाहिए, वो भी आप कर सकते हैं, बागी buds यापको दोस्तो चैयम शेप के buds मिलने वाले हैं, यहाँ पर आपको ऐसे look and feel के buds मिलने जाएंगे, थोड़े मोटे design का बोल सकते, buds का यहाँ पर सही मिलने वाली है, लेकिन थोड़े मोटे buds लखते हैं कानों में, तो उसको आप ध्यान में रखिएगा, बागी इसको मैंने पहने के वैसे activities भी क्यों है, अगर आप यापे workouts करते हैं, running jogging करते हैं, कानों में ऐसे गिरते नहीं है, secure तो आपको fit provide करते हैं, अगर आप प्र in-ear detection feature, 4 mics setup, noise cancellation feature के साथ, beast mode, gaming mode, ANC mode, transparency mode, board, hearables, application का support मिल जाएगा, और approximately 5-7 घंडे के पीशे playtime में लेगा, और single charge depend करता है, ANC mode, volume आप किती सुनते हैं, उस सबसे better life depend करती है, और यहाँ पर आप 3-4 बाए earbuds को fully charge कर सकते हैं, इसमें चार्जिंग का support मिलने वाला है, 10 मिन आप आप case को charge करेंगे, लगबग आपको 3-4 घंडे का playtime कर दिया जागा case part के थूँ, तो जो आपको premium earbuds से features मिलते हैं, इसमें भर-बर के features मिलने वाले, उसे compromise नहीं है, और अगर हम बात करेंगे दोस्तों, इसके application support की, यहाँ पर आपको board hearables application का support मिलने वाला है, और इसमें आप आप right value earbud को ऐसे long press करते हैं, 2-3 seconds के लिए, तो यह ANC mode में switch करेंगा, long press करेंगे, तो transparency mode में switch करेंगा, और इसके ANC और transparency mode की बात करेंगे, दोस्तों, जो ANC mode है, 50 decibels तक background noise cancel करता है, जो काफी सही तरीके से मुझे work करता हुआ दिखा, normal condition में यहाँ आप है, अगर आप music listening करत आपको शांती में consolidate करना है, पढ़ाई लिखाई करनी है, background की noise से मतलब नहीं रखना है, ANC mode में on करेंगे, बिलकुल यह maximum भार के noise cancel करतेगा, outer condition में भी सही तरीके से work करता है, आप ANC mode on करेंगे, साफ साफ को difference पता चल जाएगा, maximum भार के noise cancel करतेगा, हलके हलके आ सकती है, ल तो नहीं वैसे सही तरीके से work करते हैं, साथे में special audio के effects दिएगा है, यहाँ पर इसको off भी कर सकते हैं, और इसे आपको fixed special audio का effect और साथे में head tracking का option दिया हुआ है, और यहाँ पर अगर आप चाते हैं कि experience करना, कि special audio का effects है, उसका आप demo लेना चाते हैं, तो application पार के through भी कांकिती frequencies catch करते हैं, आप hearing test कर सकते हैं, प्रोपर तरीकी से उसाफ़ा output प्रवाइड किया जाएगा, application पार के through आप कर सकते हैं, और touch में आप जाएंगे जो touch controls, single tap करने से, double tap करने से exactly क्या हो आपको customize करना है, तो यहाँ से आप कर पाएंगे, system में आप जाएंगे जाएंग आप जाएंगे, ताइम ली अब्रेट साथ रहते हैं, चेक आउट कर सकते हैं, यूजर में डाउलोड करने यह भी आप कर सकते हैं, या फिर आपके earbuds में कोई दिक्कत आती है, बैटरी को लेके, correction को लेके, touch controls को लेके, तो आप डिग्नोस कर सकते हैं, तो आप अपर application मेरे तो दोस्तों, आप अपर 60ms latency claim किये, लेकर मेरे एसाब से आपर 45 या 50ms देते हैं, तो बैटर रहता, क्योंकि 60ms के इस पास पर मुझे आपर कहीना की थोड़ी से extra latency कहीना की कभी कभी लग रही थी, अगर आप AC codec में on करके, game mode on करके, gaming करेंगे, आप अपर थोड़ी latency लग सकती है, यहाँ पर मैंने SBC codec on करके, game mode on करके, gaming test आपको दिखाया हुआ है, तो उसमें आप बोल सकते हैं, मतलब इनोड़ी experience तो सही मिल जाएगा, enemies कैसे आरे, कहां से आरे, आप पता कर पाएँगे, यहाँ अपको अच्छी gaming experience मिलने वाली है, latency आपको ठीठ हग मिल सकते हैं, साइन में बैठा हुआ नहीं बता पाएगा, आप कानों में क्या सुन रहे हैं, यहाँ पर आप शान्ती वाले environment में हैं, यहाँ आप आप 70% volume से उपर जाएंगे, यहाँ आपको साफ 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 वली की शाचु देखने को मिलेगा, इसको अद्धा में रखेग तो special audio में आपे switch करता रहता है, और आप चाहते हैं, जो special audio के effects दो आप्शन मिलने वाला है, एक आपको special audio आपको fixed मिलने वाला है, दूसरा आपको head tracking का option मिलने वाला है, जो application पार है, आप select कर सकते हैं, left वाले earbud को long press करने से special audio आपनो, यह head tracking वाला option आपनो, तो आप customize कर सकत हैं, बागी board के सिखने से sound की बात करेंगे, board के सिखने से sound में आपको बड़िया loudness मिलने वाली output से बिल्कुल compromise नहीं है, बड़िया loudness, vocals और proper clarity, detailing पार्ट से भी compromise नहीं क्या हुआ है, एक यादा प्रपर तरीके से beat पकड़ पाएंगे, crisp को audio मिल जाएगा, output से detailing पार्ट से अच्छे आपको tribbles मिलने वाले, उससे बिल्कुल compromise नहीं है, और bass effects भी आपको मिलने वाले है, powerful or boosted, कानों में ऐसा लगेगा, यहाँ पे धंदम वाली feeling आ रही है, हलकल के birds भी उचक रहे हैं, इसको definitely, बड़िया music, powerful or boosted, basically option में रख सकते हैं, board के singing sound में सुनेंगे, definitely आपको उसको लेकर मैं काफि impressed हुआ, वो क्या करता है, जो sound है, आपके head के accordingly प्रॉपर तरीके से track करता है, अगर आप music सुन रहा है, आप ऐसे करेंगे, तो यहाँ से आवज आएगी, फिर आप ऐसे करेंगे, तो यहाँ से आवज आएगी, मतलब पूरा जो concentration है, आपके head पे आप जैसे head हिलाते रहेंगे, उपर करेंगे, नीचे करेंगे, side में करेंगे, कैसे भी करेंगे, तो आपके head के accordingly सामने ही चलती रहेगी, तो वो experience मुझे personally काफी बढ़िया लगा, मतलब ऐसे आप enjoy करता जाते है, music बढ़िया तरीके से, आपके लागेगा, भाई, music आपके स साथ, देखिए आप हमारा HDRS Heavy Dixia Review System, इसके थरू, हलो, यस दिक्षा जी, क्या चल रहा है, बस पुछ नहीं, लंच की तयारी, लंच की तयारी, एक calling test की जाए साथ-साथ, हाँ, हाँ, बिल्कुल, अभी न बोर्ट Nirvana IV लांच किये है, बोर्ट ब्रेंड ने, तो हमने purchase किये हैं, यहाँ पर calling test कर रहे हैं, पार्क साइड कंडिशन में, धूप में, बिल्कुल, यहाँ घर्मी में, गूंफिर के बाचीत कर रहा हूं आप से, यह बट के थरू, तो मेरी आवाज आपको कैसे आरी है, आपको काफी clear आरी है, यहाँ चिल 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 च नहीं आरी है, तो कितना पर्षंटे इस नॉमल कंडिशन के इसाफ से मेरी आवाज से फोकस बोल सकते हैं, आप 90 परशंट तक है इतना बढ़ी हाँ फोकस, हां, क्या बात है, अब जाएंगे आप यहाँ पर ट्रफिक कंडिशन ने बताईगे का वहां कैसी कॉलिंग है, ठी आवाज तो अब समझ में आ रही है, लेकि हासा आवाज फोड़ा सा फ्लक्ट्वेशन लग रहा है, और बैग्राउंड के अक्टिविटी भी जैसे गाड़िया निकल रही है, इन सब के आवाज समझ में आ रही है, तो इस कंडिशन तो मेरी आवाज से किकना पर्षंट इस आवाज पर्षंट पर्षंट अराउंड एक्टी परसे 75-80% है अभी इतना फोकस फिर भी हाँ इस पर दिख लिए ओके हां बैए तो यहाँ पर दोस्तों इसको आप ऐसे नॉमल कंडिशन में है, आउटर कंडिशन में ज्यादा एंवाइमेंट में आगए अक्टिटीज न अब हम करेंगे रेइंग्स, sound quality, bass quality, call quality, gaming experience इसके ANC mode को out of 10. तो मैं sound quality दूँगा 9 out of 10, मैं bass quality को भी दूँगा 9 out of 10, इसके call quality दूँगा normal condition में 9 out of 10, outer condition में traffic condition में 7.5 out of 10, इसके gaming experience को दूँगा 8.5 out of 10, इसके ANC mode को दूँगा 9 out of 10, तो these are the ratings और निड़ने दू मायर परसले यह जो head tracking का option है, special audio के effects है, बढ़ी तरीके से work करते हैं, बागी इसले आपको ANC mode भी सही तरीके से work करता है, मैंने आपको वैसे सारी की सारी testing दिखा दी, pros and cons के सार, अब आप पर DCR matter करता है दोस्तों, लेकिन मेरे साब से थमसा पर इसको अब जा फिनली चेकाओ कर सकते हैं, best possible links देदिये हैं, description में आपको प्रड़क पसंद आए, तो चेकाओ करके grab कर सकते हैं, आपको भी कुछ दिक्काद है, कुछ पूछना हो, comment section में पूछिए, I will try my best to help you out with that, so the social about the unboxing, reviews, complete testing, and my personal experience with the recently launched, boat Nirvana IV True Wireless Earbuds, hope you like this one, and as I told you, if you're new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment share as much as possible, so we can make more good stuff for you all, thank you for watching this one, and see you in the next video, thank you.